Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश की तरफ से बहुत ही बड़ी खबर सा, निकल कर सामने आ रही है। आयोग ने खंड शिक्षा अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। तो दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे भविष्य में आने वाली नई भर्तियों से आप लोग अपडेट होते रहें। तो चलिए आज की खबर को देखते हैं कि इसमें क्या-क्या है। तो ये जो मैं आपके सामने नोटिस पढ़ रहा हूँ, ये है कार्यालय लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा जारी की गई है, प्रया-, प्रयागराज, 1 अक्टूबर 2020। ठीक है, विज्ञप्ति में आगे देखते हैं क्या है। खंड शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2019 का परिणाम घोषित कर दिया गया है। उल्लेखनीय है कि प्रारंभिक परीक्षा के लिए कुल 5,28,313 ऑनलाइन आवेदन प्राप्त हुए थे, जबकि परीक्षा में कुल 2,34,064 अभ्यर्थी सम्मिलित हुए। इस परीक्षा में चयन हेतु कुल पदों की संख्या 309 है। ठीक है, तो कुल, कुल पद कितने थे? तीन सौ, तीन सौ नौ। प्रश्नगत परीक्षा के आधार पर कुल 309 रिक्तियों के सापेक्ष मुख्य परीक्षा हेतु कुल 4591 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। ठीक है, तो जो दो, दो लाख चौंतीस हज़ार चौंसठ अभ्यर्थी शामिल होते उनमें से पाँच हज़ार चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे अभ्यर्थियों को घोषित किया गया। मुख्य परीक्षा का कार्यक्रम एवं मुख्य परीक्षा हेतु सफल अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन परीक्षा शुल्क जमा करने की प्रक्रिया के संबंध में पृथक से प्रेस विज्ञप्ति जारी की जाएगी। मतलब अभी प्रारंभिक परीक्षा का जो ये रिजल्ट आ गया है, इसके बाद जब जो मुख्य परीक्षा होगी उसके लिए आपको आवेदन के लिए दोबारा से दूसरी प्रे-, प्रेस विज्ञप्ति जारी की जाएगी, तब आपको पता चलेगा कि ऑन-, ऑनलाइन आवेदन कब से होंगे और उसका परीक्षा शुल्क क्या होगा। ठीक है, अब देखते देख लेते हैं प्रश्न 2 में क्या है। इसमें है महिला आरक्षण के संबंध में प्रश्नगत परीक्षा परिणाम उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा माननीय उच्च न्यायालय में योजित विशेष अपील संख्या चार सौ पचहत्तर बटे दो, दो हज़ार उन्नीस में माननीय न्यायालय द्वारा पारित होने वाले अंतिम निर्णय के अधीन रहेगा। ठीक है, तो ये न्यायालय के अधीन रहेगा। इसके आगे प्रस्तर 3 में क्या है देख लेते हैं। प्रस्तर 3 में है प्रश्नगत परिणाम से संबंधित प्राप्तांक तथा श्रेणीवार कट ऑफ अंक अंतिम चयन परिणाम घोषित होने के उपरांत आयोग की वेबसाइट पर प्रदर्शित कर दिए जाएंगे। ठीक है, तो जब परिणाम से संबंधित प्राप्तांक तथा श्रेणीवार कट ऑफ, कट ऑफ अंक अंतिम चयन परिणाम होने के उपरांत जब मतलब मुख्य परीक्षा हो जाएगी उसके बाद जो अंतिम परिणाम घोषित होगा उसमें इसके मतलब परिणाम और उसके प्राप्तांक और श्रेणीवार मतलब किस कैटेगरी में आप हो उसके हिसाब से आपके कट ऑफ के अंक निर्धारित वो मतलब उस पर घोषित कर दिए जाएंगे। ठीक है, आयोग की वेबसाइट पर प्रदर्शित कर दिए जाएंगे तथा इसकी सूचना तत्समय समाचार पत्रों में भी प्रकाशित की जाएगी। मतलब जब ये किया जाएगा ये सब, तब उसकी जो सूचना है वो समाचार पत्रों में भी प्रकाशित की जाएगी। अतः इस संबंध में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे और ना ही उन पर विचार किया जाएगा। इन्होंने पहले यहाँ पे कह दिया है कि इसके संबंध में कोई भी प्रार्थना पत्र अगर दिया जाएगा तो वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। ठीक है, और ना ही उन पर विचार कर दिया किया जाएगा।
यहाँ पे साइन है जगदीश सचिव, ठीक है, जो इसके सचिव हैं उनके यहाँ पे साइन है, ठीक है। तो इन्होंने पहले ही आप कह दिया, ये देखिए ये रिजल्ट की पूरा है, ये आप लोग आयोग की वेबसाइट से जाके इसको देख लीजिए, या तो सरकारी रिजल्ट पे जाकर भी इसको देख सकते हैं, वहाँ भी ये पड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी मुख्य बातें कर बता दी हैं कि beo का जो प्री एग्ज़ाम था जो अभी अगस्त में हुआ था, उसका परिणाम यहाँ पे घोषित कर दिया गया है। परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है। तो अब जो, जो लोग सफल अभ्यर्थी हैं उनको बहुत ही शुभकामनाएं, और उनके लिए यही है कि अब अपने मेंस की तैयारी करें, ठीक है। तो आगे भी हमारे हमारे चैनल से अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तथा शेयर करें। धन्यवाद।